hello dosto, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं कि अगर आप अपने laptop या फिर computer me whatsapp को चलाना चाहते हैं तो उसे आप कैसे चला पाएंगे। तो whatsapp चलाने के लिए दोस्तों आप चाहें तो दो तरीके का इस्तेमाल कर सकते हैं। पहला तो आप चाहें तो एप्लीकेशन जो है वो डाउनलोड करके उसे आप इजीली जो है एक्सेस कर पाएंगे मोबाइल की तरह, या फिर आप चाहें तो whatsapp web जो है उसे आप यूज़ करके जो है अपने whatsapp को चला सकते हैं अपने laptop या फिर computer में। तो सबसे पहले क्या करना है, आपको अपना पहले computer या फिर laptop में जो है इंटरनेट कनेक्शन कर लेना है। तो हमने दोस्तों इसमें इंटरनेट जो है वो कनेक्ट कर लिया। अब क्या करना है, आपको अगर whatsapp में यहाँ पे जैसे डाउनलोड करना है तो उसके लिए क्या करना होगा, यहाँ पे सर्च बार का ऑप्शन है, सिंपली इस पर क्लिक करें और यहाँ से टाइप करें माइक्रोसॉफ्ट स्टोर। तो यहाँ पे आप टाइप कर देना है माइक्रोसॉफ्ट स्टोर। ओपन का ऑप्शन आएगा तो सिंपली इसे ओपन कर लेना है और ओपन करने के बाद आपका प्ले स्टोर के जैसे ही माइक्रोसॉफ्ट स्टोर जो है वो ओपन होगा। अब क्या करना है, आप यहाँ पे स्क्रॉल करके चाहें तो यहाँ पे नीचे अगर आप देखेंगे तो आपको यहाँ पे whatsapp जो है कहीं पे मिल जाएगा। अगर नहीं मिल रहा है यहाँ पे तो ऊपर सर्च बार का ऑप्शन है, सिंपली इस पर क्लिक करें और यहाँ से टाइप कर दें आप whatsapp। सिंपली यहाँ पे whatsapp टाइप करेंगे, इसके बाद सर्च करना है। जैसे आप सर्च कीजिएगा आपको जो है whatsapp जो है एप्लीकेशन जो है वो देखने को मिल जाएगा। देख सकते हैं whatsapp जो है इसे आप यहाँ पे इस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं। देख सकते हैं हमने इसको पहले से ही डाउनलोड करके रखा है। तो ओपन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इजीली हमारा जो है वो whatsapp यहाँ पे ओपन होगा। गेट स्टार्ट पे हम क्लिक करते हैं। तो गेट स्टार्ट पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं इसमें आप whatsapp web का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर लिंक विथ फ़ोन नंबर है, आप अपने मोबाइल नंबर से जो है यहाँ पे चाहे तो लॉगिन कर सकते हैं। तो ये तो दोस्तों हो गया पहला तरीका। अब दूसरा तरीका क्या है, चलिए हम आपको बताते हैं। दूसरा तरीका है कि आप अपने गूगल क्रोम में यहाँ पे आ जाना है आपको, और यहाँ पे आने के बाद सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ सर्च बार का ऑप्शन है, सिंपली इस पर क्लिक करें और यहाँ से आपको टाइप कर देना है whatsapp web. तो इतना टाइप करने के बाद सर्च करना है, फर्स्ट नंबर पे ही whatsapp web देखने को मिलेगा। इस पर क्लिक करने के बाद जो है आपको यहाँ पे इस तरह से qr code एक आएगा, जिससे कि यहाँ पे आपको स्कैन करके whatsapp में लॉगिन होना है। हमने दोस्तों पहले ही इसमें लॉगिन वगैरह होके रखा है। सिंपली हमारा देख सकते हैं लोडिंग चैट यहाँ पे लेगा और हमारा whatsapp जो है वो ओपन हो चुका है। तो आपको यहाँ पे किस तरह से आएगा हम आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे हम पहले लॉग आउट कर लेते हैं, उसके बाद यहाँ पे दिखाते हैं कि आपको यहाँ पे किस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो जैसे आप खोलिएगा whatsapp web, आपको यहाँ पे मिलेगा एक qr code. देख सकते हैं इस तरह से qr code आएगा, उसको आप अपने whatsapp से जो है स्कैन करके तो जो आप इजीली जो है अपने मोबाइल का whatsapp जो है laptop या फिर computer में एक्सेस कर पाएंगे। तो ये दो तरीके से चाहें दोस्तों आप अपने laptop या फिर computer में whatsapp को इजीली चला सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।